Hello friends, welcome to our channel learn stock charts to earn. दोस्तों आज की वीडियो में हम एक ऐसे stock के बारे में डिस्कस करेंगे जो stock अच्छे खासे अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहा है, लेकिन अगर हम कुछ दिनों से देखेंगे तो एक टॉप बनाने के बाद stock थोड़ा करेक्शन मोड में ट्रेड कर रहा है। बेसिक ट्रेंड उसका देखेंगे लॉन्ग टर्म तो अप ट्रेंड ही है, लेकिन थोड़ा मिड टू शॉर्ट टर्म के हिसाब से अगर हम जाएंगे तो धीरे धीरे stock में डाउनवर्ड साइड में मूवमेंट आ रही है। लेकिन अभी जिस तरह से stock हमें ट्रेड करता हुआ दिख रहा है, एक सपोर्ट पे stock ने सपोर्ट लिया है और वहां से रिवर्सल के इंडिकेशन दिखाए हैं। सपोर्ट पे रिवर्सल के इंडिकेशन दिखाने के बाद stock एक पैटर्न के अंदर भी ट्रेड कर रहा है। अभी वो पैटर्न किस तरह से है, किस तरह से ट्रेड कर रहा है और वो पैटर्न को ब्रेकआउट stock कब देगा, किस तरह से देगा और फिर हमारा ट्रेड कब कंफर्म होगा, हम आगे जाकर डिस्कस करने ही वाले हैं। दोस्तों अभी ये stock में हमें ब्रेकआउट के हिसाब से तो प्राइस एक्शन दिख रही है, उसी के साथ स्विंग के हिसाब से भी हमें इसमें बाइंग के मौके नजर आ रहे हैं और फाइनली हम इस पे darvas box भी इंसर्ट करेंगे और उसके हिसाब से भी देखने की कोशिश करेंगे। दोस्तों वीडियो कंटिन्यू करने से पहले कहना चाहूंगा कि अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी तरह के वीडियोस टाइमली बेसिस पे मिलने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए। दोस्तों अगर आपको पोजिशनल ट्रेडिंग में इंटरेस्ट है तो आप हमारे चैनल की मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्राइब बटन के बाजू में एक ज्वाइन बटन है, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको फर्दर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे stock सिलेक्शन के लिए जो भी डेस्कटॉप ट्रेडिंग टर्मिनल का हमने इस्तेमाल किया है वो है edelweiss का tx3 का डेस्कटॉप ट्रेडिंग टर्मिनल। दोस्तों अगर आपको edelweiss में demat and trading account open करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, वहां से आप इसमें अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो आज के दिन के लिए हमने जो भी stock का सिलेक्शन किया है उसका नाम है ऑल कार्गो। तो ऑल कार्गो का डेली कैंडलस्टिक चार्ट हमने यहाँ पे ओपन किया है। दोस्तों अगर आपको यहाँ पे stock का नाम देखने में दिक्कत आ रही होगी तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप stock का नाम देख सकते हैं। अभी वन बाय वन देख लेते हैं। अभी जैसे कि मैंने कहा कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर हम इसका ट्रेंड देखेंगे तो stock अच्छे खासे अप ट्रेंड में ही ट्रेड कर रहा है, stock हमें ऊपर जाता हुआ ही दिख रहा है। तो लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव तो यहाँ पे अप ट्रेंड है। अभी यहाँ पे देखेंगे तो जिस तरह से मैंने कहा कि एक टॉप बनाने के बाद stock में गिरावट आना शुरू हो गई और थोड़ा एक stock करेक्शन मोड में जाता हुआ दिख रहा है। अगर हम देखेंगे यहाँ पे तो आपको दिखेगा कि lower top lower bottom pattern बनाते बनाते stock में गिरावट आ रही है। अभी भी अगर हम देखेंगे तो हमें जो यहाँ पे अगर हम इस तरह से ट्रेंड लाइन मार्कआउट करते हैं और ये कुछ रीजन को अगर हम इस तरह से देखने की कोशिश करते हैं तो अभी तक ये ट्रेंड चेंज का कोई इंडिकेशन नहीं मिला है अगर ये ट्रेंड लाइन के हिसाब से अगर हम देखेंगे। लेकिन जो अर्ली एंट्री रहती है, सपोर्ट आइडेंटिफिकेशन रहता है, शॉर्ट टर्म के चार्ट पे जो पैटर्न बनते रहता है, स्विंग के हिसाब से जो एक्शन आती रहती है, तो उसके हिसाब से अर्ली एंट्री के हिसाब से हमें बाइंग के मौके दिख रहे हैं। तो वो किस तरह से हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो पहले हम सपोर्ट के हिसाब से देखते हैं। तो यहाँ पे मैं एक हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन मार्कआउट करता हूँ। अगर आप हिस्टोरिकल चार्ट देखेंगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे स्विंग किस तरह से बन रहे हैं। तो जब भी stock नीचे था तो इस तरह से यहाँ पे स्विंग हाई स्विंग लो बन रहे थे, लेकिन यहाँ पे आने के बाद stock ने ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद यहाँ पे छोटा वाला एक रिट्रेसमेंट बन गया, फिर अपर साइड में गया, फिर से रिट्रेसमेंट हुआ। तो इस तरह से जो ट्रेंड लाइन थी नीचे वाली, यहाँ पे 2-3 बार सपोर्ट लिया और फाइनली उसमें फिर अपर साइड में मूवमेंट आ गई।
तो एक इंडिकेट कर रहा था कि उसके लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और वहां से वो stock नीचे नहीं जाने वाला और उसमें फिर अपर साइड में मूवमेंट आई थी। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो इस तरह से इसमें स्विंग हाई स्विंग लो बन रहे थे और यहाँ पे एग्जैक्टली अगर आप देखेंगे तो जो हिस्टोरिकल चार्ट पे हुआ था, फर्स्ट टाइम ये ट्रेंड लाइन को हिट किया, ऊपर गया, फिर सेकंड टाइम इसको हिट किया और अभी ऊपर गया है और इस तरह से ट्रेड कर रहा है। तो एक इंडिकेट कर रहा है कि जो भी सपोर्ट है stock के चार्ट पे हमें दिख रहा है, ये stock के लिए उसका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और उसके नीचे stock जाने के लिए तैयार नहीं है। जब भी stock स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पे मल्टीपल टाइम सपोर्ट लेता है, नीचे जाता नहीं है, तो इसका मतलब यही हो जाता है कि यहाँ से वो ऊपर जाएगा, राइट। तो एक इंडिकेशन हमें दिख रहा है अकॉर्डिंग टू सपोर्ट। अभी स्विंग के हिसाब से देखेंगे तो और शॉर्ट टर्म के चार्ट पे जो स्विंग बन रहे हैं उसके हिसाब से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि इस तरह से धीरे धीरे stock हायर स्विंग बनाते बनाते ट्रेड कर रहा है और हमें एक इंडिकेट कर रहा है कि इसमें अपर साइड में मूवमेंट आ सकती है। तो इस तरह से शॉर्ट टर्म का जो चार्ट रहता है उसके हिसाब से जो स्विंग हाई स्विंग लो बनते रहते हैं वो धीरे धीरे अपर साइड में बनते हुए हमें दिख रहे हैं। अभी पैटर्न के हिसाब से हम देख लेते हैं। पैटर्न के हिसाब से जब भी हम देखेंगे तो आपको दिखेगा कि अभी एग्जैक्टली तो पैटर्न यहाँ पे नहीं दिख रहा है, लेकिन मैं थोड़ा इंटरप्रेट करके थोड़ा आपको बताने की कोशिश करता हूँ कि ये किस तरह से दिख रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पहला वाला इस तरह से एक राउंड हो गया, फिर यहाँ पे एक राउंड हो गया, फिर यहाँ पे इस तरह से एक राउंड हो गया। तो जिस तरह से inverse head and shoulder pattern रहता है उस तरह का यहाँ पे पैटर्न दिख रहा है। एग्जैक्टली अगर हम पैटर्न टू पैटर्न जिस तरह से थ्योरेटिकल हम सीखते हैं उस तरह से देखने की कोशिश करेंगे तो उस तरह का नहीं दिखेगा, क्योंकि उसका लेफ्ट शोल्डर ही इसका ये जो हेड है उसके नीचे जाता हुआ हमें दिख रहा है। तो जैसे कि मैंने कहा कि एग्जैक्टली पैटर्न हमें यहाँ पे नहीं दिख रहा है, लेकिन हम इंटरप्रेट तो डेफिनेटली कर सकते हैं। तो जब भी हम इसे समझ लेने की कोशिश करते हैं तो हमें तो दिख रहा है कि इस तरह से पहला नीचे गया फिर ऊपर आ गया, फिर यहाँ पे नीचे गया फिर ऊपर आ गया, फिर यहाँ पे नीचे गया और इस तरह से ऊपर आते आते इस तरह से भी हम ड्रॉ कर सकते हैं। तो इस तरह से ये ट्रेड कर रहा है। अगर हम यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन मार्कआउट करते हैं तो इसका एरिया ऑफ रेजिस्टेंस बन जाता है। तो इस तरह से एक पैटर्न हमने यहाँ पे ड्रॉ किया है। अब एग्जैक्टली जो थ्योरेटिकली अगर हम हेड एंड शोल्डर पैटर्न देखते हैं, inverse head and shoulder pattern देखते हैं, तो उसी तरह से एग्जैक्ट हमें चार्ट पे तो नहीं दिख रहा है। और मैक्सिमम टाइम पे दोस्तों ऐसे ही रहता है, जो भी हम फ्लैग पैटर्न सीखते हैं, ट्रायंगुलर पैटर्न सीखते हैं, rounding bottom, cup and handle, तो जिस तरह से हम शेप वाइज देखते हैं ना थ्योरेटिकली सीखते टाइम, तो उसी तरह का एग्जैक्ट पैटर्न हमें मैक्सिमम टाइम पे चार्ट पे नहीं मिलता। हमें थोड़ा इंटरप्रेट भी करना पड़ता है, थोड़ी प्राइस एक्शन देखनी पड़ती है, थोड़ा रेजिस्टेंस ड्रॉ करना पड़ता है और फिर समझना पड़ता है कि किस तरह से इसमें आगे जाकर प्राइस एक्शन आ सकती है। तो यहाँ पे अभी मैंने एक ट्रेंड लाइन मार्कआउट की है, तो पैटर्न के हिसाब से मैंने बता दिया। अभी ये जो ट्रेंड लाइन हमने मार्कआउट की है तो ये ब्रेकआउट के हिसाब से हम देखने की कोशिश करते हैं। अभी ब्रेकआउट के हिसाब से देखेंगे तो ये ट्रेंड लाइन उसके लिए एज ए रेजिस्टेंस वर्कआउट कर रही है। अभी मान लीजिए कि कोई भी कैंडल अगर ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट देकर ऊपर जाकर क्लोज आउट देती है, यानी कि क्लोजिंग बेसिस पे अगर ब्रेकआउट मिलता है और वो ब्रेकआउट अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ बनता है, तो डेफिनेटली हमारे लिए इसमें एक शॉर्ट टर्म का ट्रेडिंग का मौका बन जाता है। मान लीजिए हम कंसिडर करते हैं कि कोई अगली कैंडल बनती है, ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट देती है, तो डेफिनेटली ब्रेकआउट वाले कैंडल के हाई के ऊपर जाने के बाद इसमें इमीडिएट बेसिस पे प्राइस एक्शन आने लगेगी। और शॉर्ट टर्म का इसका टारगेट अगर हम देखेंगे तो जो रिसेंट रेजिस्टेंस है, अभी मैं कैजुअली कुछ लेवल को कंसिडर करते हुए इस तरह से मार्कआउट करता हूँ, तो एक ये कुछ लेवल्स दिख रहे हैं।
तो 337 के आसपास मुझे ये प्राइस रेंज दिख रही है। अभी 294 पे ट्रेड कर रहा है। अभी ब्रेकआउट वाली कैंडल भी कितनी बनती है वो भी देखना पड़ेगा। अगर ब्रेकआउट वाली कैंडल बहुत बड़ी बनेगी तो उतना रिस्क रिवॉर्ड नहीं मिलेगा, राइट। तो ये भी बात हमें देखनी है कि रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से ही ट्रेड लेना है। लेकिन डेफिनेटली अगर मान लीजिए ब्रेकआउट वाली कैंडल अच्छी खासी बनती है, रिस्क रिवॉर्ड बनता है, तो यहाँ पे एक शॉर्ट टर्म का भी ट्रेड बनता है। और शॉर्ट टर्म का ट्रेड कैसे करेंगे हम, मान लीजिए शॉर्ट टर्म का टारगेट आता है, मान लीजिए ये जो रिसेंट रेजिस्टेंस है, अभी यहाँ से अगर हम देखेंगे, इतना चार्ट अगर हम देखेंगे तो यहाँ से रिसेंट रेजिस्टेंस हमें ये दिख रहा है, इसका हाई देखेंगे तो 353 के आसपास दिख रहा है। तो ये हाई कंसिडर करते हुए अगर प्राइस एक्शन आती है तो रिस्क रिवॉर्ड मिलने की संभावना ज्यादा से ज्यादा है। तो यहाँ पे अगर हम शॉर्ट टर्म का ट्रेड लेते हैं तो यहाँ पे हमें पार्शियल प्रॉफिट बुक करना है शॉर्ट टर्म का टारगेट आने के बाद, और फिर बाद में जाकर हमें रिमेनिंग क्वांटिटीज को मिड टू लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है हायर टारगेट के लिए, राइट। तो इस तरह से ब्रेकआउट के हिसाब से प्राइस एक्शन दिख रही है। अभी मैं फाइनली यहाँ पे darvas box इंसर्ट करता हूँ। darvas box के हिसाब से देखेंगे तो darvas box का यहाँ पे बॉटम था और धीरे धीरे उसमें अपर साइड में मूवमेंट आ रही है, और लगभग जो darvas box का टॉप अगर हम यहाँ पे मार्कआउट करेंगे हॉरिजॉन्टल लाइन के जरिए तो ये इसका टॉप बन जाता है। तो लगभग ये टॉप के नजदीक ही ट्रेड कर रहा है। तो ये नीचे वाली जो ट्रेंड लाइन हमने मार्कआउट की, ये ट्रेंड लाइन और जो ऊपर वाली जो हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन हमने मार्कआउट की है darvas box के टॉप को पकड़कर अगर इसको ये ब्रेकआउट देगा तो डबल कंफर्मेशन हमें मिल जाएगा और डेफिनेटली इसमें फिर फर्दर अपर साइड में मूवमेंट आने लगेगी। तो इस तरह से रिस्पेक्टिव stock में हमें प्राइस एक्शन आ रही है। अभी मैंने अलग अलग तरीके से आपको बताने की कोशिश की है, शॉर्ट टर्म के हिसाब से बताने की कोशिश की है, लॉन्ग टर्म में होल्ड करना है तो वो भी मैंने बता दिया कि ट्रेलिंग के साथ करना है। तो अलग अलग तरीके से मुझे जिस तरह से stock में प्राइस एक्शन दिख रही है मैंने आपके साथ शेयर की है। तो दोस्तों मुझे लगता है रिस्पेक्टिव वीडियो में हमने जो भी डिस्कस किया इससे आपको जरूर फायदा हुआ होगा। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो से फायदा होता है तो मेक श्योर आप हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए और इसी तरह के वीडियोस टाइमली बेसिस पे मिलने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रेगुलर अपडेट्स के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए। दोस्तों अभी हमने लाइव चार्ट पे एनालिसिस किया है तो Disclaimer बताना जरूरी है। तो दोस्तों एज ए Disclaimer इस चैनल पे हम जो भी डिस्कस करते रहते हैं वो पूरी तरह से एजुकेशनल पर्पज है, तो आप इसे एजुकेशनल पर्पज ही ले लीजिएगा, इसको देखकर आप प्लीज ट्रेड मत कीजिएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, thank you.